हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने प्यारे से youtube चैनल में gkhomefurniturewoodenwork पे। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में कि अपने सीढ़ी के नीचे का सुंदरीकरण किस हिसाब से करें ताकि आपका जगह भी अच्छे से अच्छे इस्तेमाल हो सके, आपका मटेरियल भी जो आपके घर में जैसे कि फर्नीचर बनता है तो उसमें जो स्क्रैप बचेगा यानी कि कट पीस बचेगा, उस तरह से उस कट पीस से आप बाहर का सीढ़ी के नीचे का या तो और भी जो बॉक्स वगैरह होता है उसका सुंदरीकरण किस हिसाब से करवा सकते हैं, तो इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हुए हम आपको दिखाएंगे। पहले देखिए ये सीढ़ी का नीचे का बना हुआ है, तो यहाँ पे इसके पीछे का एरिया मीटर बॉक्स है और इसमें काफ़ी कुछ हम आपको दिखाएंगे भी खोल के दरवाजे के पीछे का एरिया। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आप किस तरह से आपका स्टोरेज बन जाएगा, सुंदरीकरण हो जाएगा सीढ़ी के नीचे का बनाने के बाद। ये एरिया मैंने इसको केवल बॉटम पे बनाया है, यानी चार इंची पट्टे पे बनाया है ताकि आपका मटेरियल भी जो कट पीस लगा हुआ है वो कम से कम इस्तेमाल हो सके और अच्छे से अच्छा फर्नीचर सीढ़ी के नीचे बन सके। तो मैंने ये चार इंच का बॉक्स दिया है, चार इंच का सॉरी पट्टे दिए हुए हैं, और इसके नीचे इसके ऊपर साइड में मैंने ये सी एन जी जाली की design कटवाई है ताकि आपका यहाँ पे जैसे कि बैटरा रखा जाता है आपका, वो आप जैसे कि आप कह लीजिए इन्वर्टर का जो बैटरा रहता है अक्सर सीढ़ी के नीचे ही रखा जाता है, तो उसके लिए भी एयर निकलने के लिए जगह हो, होनी चाहिए। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पे design कटवाई है जाली की, और यहाँ पे एक मैंने बड़ा डोर दिया है ताकि आपका बड़ा सामान सीढ़ी के नीचे आ सके। और दूसरा मैंने एक यहाँ पे डोर दिया है, छोटा है, जो कि आप देखने में आपको काफ़ी कंफर्टेबल है और ये काफ़ी मजबूत है। ये डबल पट्टे में दिया है, अंदर से बाहर से फुल लैमिनेट है। और हम आपको दिखाएंगे यहाँ पे मैंने इसका एक बॉक्स बनाया है जो कि ड्रावर की शक्ल में, यहाँ पे एक ड्रावर आपका इस्तेमाल में आया है करने के लिए मैंने जगह दी है। और यहाँ पे मैंने एक डोर दे दिया है जो कि यहाँ पर इसके अंदर में दो शेल्फ़ या तीन शेल्फ़, ये आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे फोल्डिंग लग सकता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक राउंडिंग शेल्फ दिया है, हम आपको खोल के भी दिखाएंगे इसका। देखिए आप, आपका जूते का जो है यहाँ पर जूता भी आ सकता है, आपका शू शूज़ इस तीन तीनों खाने में बहुत आराम से रख सकते हैं आप। और मैंने इसकी गहराई ज़्यादा से ज़्यादा 16 इंच रखी है, तो आप भी देख लीजिए कि आपकी सीढ़ी के नीचे का एरिया कितना ज़्यादा है, उस हिसाब से आप इसके नीचे का बॉक्स, कुछ हिस्सा बॉक्स करवा सकते हैं, कुछ हिस्सा ऐसे जैसे मैंने बॉटम पे बनाया है उस ही बॉटम पे भी बनवा सकते हैं। यहाँ पे मैंने नीचे इसकी व्हील दी है ताकि दोस्तों ये जो कब्ज़े लगे हुए हैं हमारे इंजिस, इसका लोड संभाल सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राउंडिंग शेल्फ मैंने दी है यहाँ पर, और यहाँ पे मैंने दो ड्रावर दिए हैं जो कि आपके शॉक्स वगैरह काफ़ी कुछ यहाँ पर आ सकता है। तो देखिए ये एरिया दोस्तों मैंने पैक कर दिया है। अब हम आपको दिखाएंगे इसके अंदर की तरफ, जो कि काफ़ी इसमें आपका स्टोर है, काफ़ी कुछ रखा हुआ है अभी फ़िलहाल इसमें, लेकिन साफ़ सफाई करने के बाद ये सब सारा एरिया हट जाएगा। आइए हम आपको दिखाएंगे इसके अंदर की तरफ का एरिया कि देखिए इसमें स्पेस कितना है। ये सब कुछ डिपेंड होता है दोस्तों कि आपके जगह के हिसाब से। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बैटरा भी आपका रख सकता है, और यहाँ पे ये आपका एरिया काफ़ी अंदर से काफ़ी एरिया, मतलब बॉक्स मैंने पूरा नहीं दिया, हाफ दिया है बॉक्स, हाफ जगह आपके जो बड़े आइटम हो वहाँ पर आ सकता है। यहाँ पे मीटर बॉक्स भी लगा हुआ है आपका, तो इसलिए मैंने एरिया जो आप देख आपको दिखाया मैंने सीएनजी जाली वाला, जो कि जाली कटी हुई है, तो ये एरिया आपका सेफ हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इस पे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले इस वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। और जितनी भी वीडियो रहती है दोस्तों हमारे चैनल पर सब ओरिजिनल रहती है, सब खुद काम किया हुआ, यानी कि काम कराने के बाद सारी वीडियो अपलोड होती है, और किसी दूसरे की वीडियो अपलोड नहीं करते हम अपने चैनल पे। तो ये बातों को अब ख़त्म करते हुए अगली वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय।